छत्तीसगढ़ में कैसे चलता है नक्सलियों का संगठन, माओवादियों को कहां से मिलता है पैसा, इन तमाम चीजों से एक बार फिर पर्दा फाश होने जा रहा है। दरअसल chhattisgarh tak की टीम के साथ बातचीत में सरेंडर नक्सली ने कई चौंकाने वाले खुलासे किए हैं। सुनिए हाल ही में आत्मसमर्पण करने के बाद इन्होंने क्या कुछ कहा।
10 मई को पीड़िया में हुए मुठभेड़ के बाद मुठभेड़ पर उठ रहे सवालों के बीच नक्सल संगठन को एक बड़ा झटका लगा है। बीजापुर में 30 हार्डकोर माओवादियों ने पुलिस के सामने आत्मसमर्पण किया है और मुख्य धारा से जुड़ने का फैसला भी किया है। नक्सल संगठन छोड़ चुके इन हार्डकोर माओवादियों में से कुछ जनताना सरकार के अध्यक्ष भी रहे हैं। इस वक्त मेरे साथ ऐसे ही एक समर्पित माओवादी है जो खुद जनताना सरकार के अध्यक्ष भी रहे, सीधे उनसे बात करते हैं। भी आपका नाम बताएंगे,
मेरा चंदू यमला।
इधर देखेंगे। अच्छा, ये बताएंगे कि आप नक्सल संगठन से कब से जुड़े थे,
मैं 2005 से और 24 तक काम किया।
कैसे जुड़े, थोड़ी पूरी कहानी बताएंगे। नक्सल संगठन में कैसे आए, आपका गांव कौन सा था, कौन लाया आपको, फिर किन के संपर्क में रहे, ये सब बातें।
मेरे को 2005 में वो साथी सुद्धू और हरिराम ने वो लोग भर्ती किए हैं और संगठन में, तब से मैं काम कर रहा था।
क्या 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 बोले थे संगठन में आने से क्या मिलेगा, क्या क्या आप लोगों को बताए थे?
ऐसे कुछ मिलेगा बोल के नहीं बोले, लेकिन अभी सब लोग काम कर रहे तो काम करना ही पड़ेगा।
अच्छा,
जल जंगल जमीन को बचाने के लिए सब लोग संगठन में रह के काम करना है बोल के बोल।
अच्छा। आप शुरू में के मतलब संगठन में सदस्य के रूप में जुड़े थे, फिर क्या आपका प्रमोशन भी हुआ होगा, क्या क्या पद दिए थे आप?
मेरे को मैं 2005 से लेकर 9 तक सदस्य में काम किया।
हम्म, फिर?
उसके बाद 2009 के मिलिशिया प्लाटून कमांडर बनाए।
अच्छा, प्लाटून कमांडर कहाँ पे थे?
जी। तो पालनार पंचायत का है।
पालना पंचायत में।
जी।
तो इस बीच में कोई हथियार वगैरह दिए थे क्या आपको संगठन से?
ये थे नहीं दी ऐसी काली।
नहीं दिए थे हथियार वगैरह। अच्छा, उसके बाद
उसके बाद 2012 के जनता सरकार अध्यक्ष बनाए।
2012 से कब तक थे जनता सरकार के?
तो 12 से अभी तक 24।
अभी तक थे। अच्छा, तो नक्सल संगठन में रहते हुए केवल पालनार में ही आप थे कि कई दूसरा जिला भी गए आप?
नहीं, दूसरा जिला एरिया एरिया नहीं गया, एक सिर्फ पंचायत गई, पालनार पंचायत।
क्या क्या जिम्मेदारी आप लोगों को देते हैं उसमें ऐसे जनता उनसे?
तो जनता सरकार 9 शाखाएं रहते हैं, 9 शाखा रहते हैं जी।
हाँ, नौ शाखा रहती, क्या क्या शाखा रहती है?
और रक्षण शाखा रहता है, आर्थिक शाखा, कृषि शाखा, नया शाखा और
हाँ, अच्छा, अच्छा। कुल मिला के जो व्यवस्था है उसके अंदर नौ शाखा है ऐसी टाइप की, जैसे न्याय हो गया है और क्या क्या बोले, कृषि हो गया है और रक्षा, आर्थिक, अच्छा, ये सब इस टाइप का जंगल शाखा।
कृषि, रक्षण, जंगल
तो इनका काम मतलब सबका काम बटा होता है।
जी।
अच्छा, तो कौन कौन से लीडर्स आते थे आप लोगों का जो आपके संपर्क में रहते थे?
मेरे को एलवेस कमांडर कारम दूल्हा था।
हाँ?
एलवेस कमांडर कारम दूल्हा था।
हाँ।
और वो मड़ियम दिनेश।
मुड़ियम दिनेश। मुड़ियम दिनेश कौन?
नीला। डीवीसी।
डीवीसी।
जी।
अच्छा, तो आ, इतना इतने समय तक कोई घटना उटना में भी आप शामिल थे क्या?
वो आधा में शामिल था।
कौन सी घटना में?
ये ऐसे रोड खोदाई, गाड़ी जलाने में ऐसे।
अच्छा, तो जब संगठन में बड़े लीडर लोग आते थे तो उनके लिए आप लोगों को क्या क्या जिम्मेदारी रहता था उनका जब वो आपके इलाके में आते थे तो?
अपना पंचायत में आने से वही मीटिंग उटिंग करा के जाते हैं।
अच्छा, तो ये कुछ पैसा वैसा भी इकट्ठा करके देते क्या?
जी।
जैसे तेंदू पत्ता का समय है अभी, तो तेंदू पत्ता के लिए भी कुछ पैसे इकट्ठा करके देते थे कैसे?
उनके लिए गांव चंदा करके देते।
हाँ, कैसे चंदा करते थे?
और हर घर के पीछे वो अपना मर्जी से पचास सौ दो सौ से।
हाँ, और गांव में जो ठेकेदार वगैरह आते थे उनसे?
ठेकेदार लोन से भी उन्हें लोन लेते हैं। ठेकेदार तेंदु पत्ता ठेकेदार जैसे जी उन्हें लोन।
अच्छा, उनसे लेते थे तेंदू पत्ता ठेकेदारों से भी?
जी।
ऐसा। तो संगठन आपका शादी वगैरह हो गया?
जी हो गया।
संगठन में रहते शादी हुआ?
जी।
अभी कौन कौन है परिवार में?
अभी तीन बच्चे हैं।
अच्छा, तो कैसे फैसला किए कि संगठन छोड़ना है, क्या वजह रही?
अभी ऐसे चारों तरफ कैंप बैठते जा रहे हैं।
अच्छा,
अभी नहीं हो पाएगा करके संगठन छोड़ के।
ऐसा। तो संगठन में ये बात जा रहा है कि कैंप खुल रहा है तो वास्तव में लोग डर रहे हैं, संगठन के लोग जो कामरेड लोग हैं उनको डर लग रहा है अभी,
अभी तो डर लग रहा है,
इसीलिए छोड़े। कैंप बढ़ रहा है तो कैंप खुल रहा है तो कामरेड लोग को ये डर सता रहा है कि या तो मारे जाएंगे या गिरफ्तार होंगे, ये डर सता रहा है
ऐसे।
ऐसा। पूरा नाम क्या बता रहे?
चंदू यमुना और मुन्ना।
जनताना अध्यक्ष थे तो ये एक आत्मसमर्पित माओवादी है जो जनताना अध्यक्ष थे और ये बता रहे थे कि जनताना अध्यक्ष जो नक्सल संगठन में एक विशेष दायित्व भी होता है, ग्रामीण व्यवस्था, ग्रामीण जो उनका आधार क्षेत्र रहता है वहाँ जो तमाम व्यवस्था है वो इनका संचालन करते थे।
जी।
इसके अलावा जो हार्डकोर माओवादी आते थे उनके लिए जो तमाम व्यवस्था और लेवी वसूलने का काम भी इनके जिम्मे होता है। इसी तरह कई और हार्डकोर माओवादी है जिन्होंने आज हथियार डाला है और मुख्य धारा में जुड़ने का फैसला लिया है। निश्चित तौर पर एक जानकारी पहले बता दूं कि कुछ देर पहले जो जानकारी साझा की कि जनवरी से अब तक लगभग 180 माओवादियों की गिरफ्तारी के साथ छिहत्तर माओवादियों ने आत्मसमर्पण भी किया गया है। निश्चित तौर पर बस्तर में इस समय नक्सलवाद के खिलाफ एक बड़े बड़ा अभियान जारी है और पुलिस को लगातार सफलता मिल रही है। कहीं ना कहीं इन आत्मसमर्पित जो माओवादी है जो बता रहे थे कि कैंप लगातार खुलने से, जो संख्या बल में वृद्धि होने से, ऑप्स बढ़ने से नक्सलियों में एक डर और एक भय पैदा हुआ है और यही वजह है कि नक्सल संगठन कहीं ना कहीं अंदर भीतर ही भीतर खोखला होने में कमजोर पड़ता जा रहा है और आत्मसमर्पण की ओर भी कई माओवादी अब प्रेरित हो रहे हैं।